उत्तर प्रदेश विधानसभा में 7 अगस्त को शिक्षा सेवा चयन आयोग का विधेयक जो है वो सदन में पेश किया गया है, लेकिन उसे मंजूरी नहीं मिली। आ, मतलब कि मना नहीं किया गया है, लेकिन अभी उसे फाइनली उस पर बहस होगी, फिर पक्ष विपक्ष की, उसके बाद मंजूरी मिलेगी। आज 8 तारीख में भी शिक्षा सेवा चयन आयोग को मंजूरी देखने को नहीं मिली है, क्योंकि इस पर कोई वार्ता नहीं हुई। विभिन्न सोशल मीडिया के माध्यम से ये जानकारी आपको देखने को मिली कि इस पर मंजूरी सोमवार को सदन से मिल गई है, लेकिन दोस्तों ऐसा अभी नहीं है। हाँ, हालांकि जल्द ही एक से दो दिन में मंजूरी इसे ऑफिशियली मिल जाएगी और उसके बाद दस पंद्रह दिन में सभी प्रक्रियाओं को पूर्ण करते हुए शिक्षा सेवा चयन आयोग आगे का जो कार्य है वो कर पाएगा। और ये पहल जो है वो शुरू हो चुकी है। इस विधेयक को यानी कि उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग विधेयक को सदन में पेश कर दिया गया है अध्यक्ष महोदय के सामने। और प्रमुख सचिव रैंक के जो लोग होंगे, अधिकारी होंगे, वही अध्यक्ष बनेंगे इस आयोग के, ठीक है। जैसे कि कुलपति हों या पूर्व कुलपति हों, इन सभी को ही अध्यक्ष बनाया जाएगा। शिक्षा सेवा चयन आयोग एक निगमित निकाय रहेगा और इन सभी के जो, चाहे वो अध्यक्ष हों चाहे वो सदस्य हों, इन सभी की जो नाम है तो वो पहले से डिसाइड कर लिया गया है, ठीक है, कि कौन-कौन होंगे। तो जल्द ही वो सभी चीज़ जो है वो लोग तैनात किए जाएंगे सदन से मंजूरी के मिलने के बाद और राज्यपाल जी के हस्ताक्षर के बाद। फिलहाल उत्तर प्रदेश में एक अच्छी अपडेट ये भी है कि उत्तर प्रदेश में जो आयोग है, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग, वो इसी महीने, ठीक है, इसी महीने यानी अगस्त में लगभग 2648 पदों में अगले हफ्ते ही विज्ञापन संभवतः जारी कर सकता है। और इसमें ये जानकारी देखने को मिली है, बड़े विज्ञापन होंगे जिनके आप लंबे समय से इंतज़ार कर रहे थे, वो विज्ञापन आयोग जो है वो जारी करेगा, जिसमें से आपको स्टाफ नर्स के 2540 पदों पर विभिन्न विभागों में विज्ञापन जो है संभवतः अगले महीने देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो ये अच्छी अपडेट रहेगी आयोग के माध्यम से इंतज़ार करने वाले छात्रों के लिए भी। और अब बात करते हैं उत्तर प्रदेश के प्राथमिक शिक्षकों के रिक्त पदों के बारे में। आ, शिक्षा मंत्रालय ने राज्यसभा में एक सवाल जब पूछा गया तो उसके जवाब में उन्होंने कहा कि 2023 में हमारे पास जो रिक्त पद हैं उत्तर प्रदेश में वो एक लाख छब्बीस हज़ार अट्ठाईस हैं, ठीक है। लेकिन आज शिक्षा मंत्री जी ने कहा कि भाई हमारे पास पिचासी हज़ार पद रिक्त हैं प्राथमिक शिक्षकों के, ठीक है, और इकतालीस हज़ार लगभग उच्च प्राथमिक में। लेकिन हम नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती पर कोई भी विचार नहीं कर रहे हैं, क्योंकि अभी जो पुरानी भर्तियाँ हैं उसमें बहुत सारे मामले पेंडिंग है, तो जब वो निस्तारित हो जाएँगे तब आगे कर कुछ होगा तो सोचेंगे, ऐसा वैसा ये सब बताया। कुल मिलाकर भर्ती को लेकर सरकार बिल्कुल भी सक्रिय नहीं है। और सबसे अच्छी जो एक बात है, बुरी बात समझ सकते हैं, अच्छी क्या है, मतलब मजाक वाली बात है, 2021 2021 में अगर आप देखेंगे तो सात लाख उन्नीस हज़ार के आसपास पद स्वीकृत थे प्राथमिक शिक्षकों के। 2021-22 में भी ठीक रहे, लेकिन ये जो आंकड़े हैं ये देखिए एकदम से यहाँ पर एक लाख उनतालीस हज़ार पदों का घाटा कर दिया गया, यानी स्वीकृत पदों का सीधे पाँच लाख उन्यासी हज़ार रह गए। तो ये क्या है, ये सरकार स्वीकृत पदों को कम कर रही है, जिससे प्राथमिक शिक्षकों के रिक्त पद ऑटोमेटिक यहाँ पर कम होते जा रहे हैं। तो ये सरकार का खेल है और इसी कारण से उत्तर प्रदेश में प्राथमिक शिक्षक और छात्र का जो अनुपात है वो लगातार बराबर बना हुआ है, क्योंकि स्वीकृत पद जब कम कर दिए जाएँगे तो अनुपात जो है अपने आप ही बराबर बना रहेगा। आप देखिए कम होते जा रहे हैं शिक्षक, एक लाख उनतालीस हजार पद सीधे ही गायब कर दिए गए। तो जब स्वीकृत पद ही नहीं रहेंगे तो शिक्षक छात्र का अनुपात अपने आप बराबर होता रहेगा। और आज का बयान आपने चैनल के विभिन्न वीडियो पर सुन लिया होगा। शिक्षा मंत्री जी ने कहा कहा मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने भी बयान दे दिया है कि हमने पिछले छः सालों में लगभग एक लाख पचास हज़ार प्राथमिक शिक्षकों की भर्ती कर डाली है और अभी शिक्षक छात्र का अनुपात बराबर है। इन भर्तियों को हमने पारदर्शी तरीके से किया है। इन भर्तियों में कोई भी मामला कोर्ट में पेंडिंग नहीं है, जबकि मुख्यमंत्री जी को शायद ये नहीं पता है कि बारह हज़ार चार सौ साठ, उनहत्तर हज़ार में अड़सठ सौ शिक्षण मामला, उनहत्तर हज़ार में आंसर की का मामला, अड़सठ पाँच सौ में बाईस हज़ार सीटें, ऐसे बहुत सारे कोर्ट मामले पेंडिंग हैं और इन मामलों को निस्तारित करवाने के लिए छात्र कोर्ट के दर दर भटक रहे हैं ताकि ये मामले निस्तारित हों, हमें नियुक्ति मिल सके। लेकिन ये मामले दोस्तों निस्तारित नहीं हो रहे हैं। सरकार अपनी वाहवाही लूटने में व्यस्त है। सरकार लगातार यही बताने में व्यस्त है कि हमने भर्तियां की हैं, सभी भर्ती जो है हमने पारदर्शी तरीके से की हैं, लेकिन जो ज़मीनी स्तर की जानकारी है वो डीएलएड, बीएड, बीटीसी के बेरोज़गार छात्र ही समझ सकते हैं कि आखिर में उत्तर प्रदेश में क्या स्थिति है। ठीक है, ये जो रिपोर्ट आई एक लाख छब्बीस हज़ार अट्ठाईस पद रिक्त हैं, जबकि आज बेसिक शिक्षा मंत्री साफ पलट गए और उन्होंने कहा भाई हमारे पास केवल पचासी हज़ार पद रिक्त हैं, जबकि पिछले सत्र में उन्होंने कहा था कि हमारे पास इक्यावन हज़ार एक सौ बारह यानी कि कुछ तीस हज़ार पद बढ़ाते हुए इस बार पिचासी हज़ार पद रिक्त उन्होंने बताए हैं। तो देखिए, आधे का आंकड़ा है, सरकार के आला अधिकारी या सरकार ही झूठ बोल रही है, अपने दो दो जवाबों में अलग अलग तरह के जवाब दे रही है। एक बार एक लाख छब्बीस हज़ार, दोबारा सवाल पूछने पर पिचासी हज़ार, दोबारा पूछेंगे तो पद ही नहीं रहेगा। ठीक है, तो ये सब स्थितियाँ यहाँ पर बनी हुई हैं उत्तर प्रदेश में। अब आप सोच सकते हैं कि उत्तर प्रदेश में डीएलएड बीएड करना बिल्कुल भी आ, सही नहीं है, क्योंकि नौकरी के आसार बिल्कुल भी ना के बराबर है। हालांकि ये जो आयोग है ये आ जाएगा इस महीने के लास्ट तक या सितंबर में, तो आने के बाद वो अपना वही प्रक्रिया शुरू करेगा कमाई वाली, जैसे कि UP TET का विज्ञापन निकाल देगा जिसमें कम से कम 20-30 लाख छात्र आवेदन कर देंगे, छः छः सौ पाँच पाँच सौ रुपये, हज़ार हज़ार रुपये फीस देंगे, लाखों करोड़ों रुपए सरकार के खाते के झोली में आ जाएंगे, सरकार की झोली भरती जाएगी और ये चीज़ें शुरू हो जाएंगी। तो UP TET का इंतज़ार कर रहे छात्रों के लिए अच्छी अपडेट रहेगी आयोग के आते ही, क्योंकि UP TET उनको मिल जाएगा। लेकिन सुपर टेट के लिए बहुत ज़्यादा मशक्क़त छात्रों को करनी पड़ेगी, बहुत ज़्यादा यहाँ पर लड़ाई जो है वो लड़नी पड़ेगी, क्योंकि आज जो विधानसभा सत्र में देखा गया, आज जो रिपोर्ट आई बेसिक शिक्षा मंत्री जी की, योगी जी की, उससे साफ स्पष्ट हो गया कि सरकार बिल्कुल भी तैयार नहीं है नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती निकालने को लेकर, यानी कि बिल्कुल भी विचार नहीं कर रही है, ना के बराबर विचार की स्थिति बनी हुई है। आप सभी ने देखा होगा, आप कमेंट करके खुद बताइएगा कि आप क्या सोचते हैं, सरकार का आज का जो जवाब रहा उस पर आपकी राय क्या है, आप क्या सोचते हैं, कमेंट करके ज़्यादा से ज़्यादा बताइएगा। वीडियो को लाइक करिएगा। ये कुछ महत्वपूर्ण अपडेट्स थी, मैंने आपको बता दी हैं। अगर आप स्टाफ नर्स में नौकरी करना चाहते हैं तो आप आवेदन कर लीजिएगा, आयोग को लेकर मैंने जानकारी दे दी है। अगर इसमें आपके भी कुछ और सवाल हैं तो आप कमेंट करिएगा, उसके भी जवाब कोशिश की जाएगी कि आपको कमेंट बॉक्स में उत्तर उसका दिया जाए। और वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। यहीं तक की अपडेट थी, यहीं तक का वीडियो था। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।